पार्ट थ्री है top 500 वन लाइनर का BIHAR SPECIAL से रिलेटेड, और हम ये Edu teria से डिस्कस करें। और ये भले ही वन लाइनर के फॉर्म में, बट आप ध्यान से सुनिए, मैं क्वेश्चन पूछता हूँ, फिर आराम से आप दिमाग में सोच के आंसर सोचिए और उसके बाद आप देखिएगा। अठारहवां नेशनल यूथ एथलेटिक्स चैंपियन हुआ, ये कहाँ पे हुआ? ये उडुपी कर्नाटका में हुआ। बिहार के कौन से दो लोगों ने अवार्ड जीता? पहला है सनी राज और दूसरा है पीयूष राज। पीयूष राज सिल्वर मेडल जीता और सनी राज याद रखिए ब्रॉन्ज मेडल। याद रखिए एस से जो जिसका नाम एस से है ना वो सिल्वर नहीं जीता, ऐसे याद रख सकते हो, नहीं तो कन्फ्यूजन होगा। पीयूष सिल्वर और सनी ब्रॉन्ज। अगला क्वेश्चन है, बिहार कौन से नंबर का राज्य बना है जिसने फार्मेसी प्रैक्टिस रेगुलेशन लाया 2015? ये बिहार चौथे नंबर का स्टेट है। कितने नंबर का स्टेट है? चौथे नंबर का स्टेट है। आपसे अगला क्वेश्चन पूछ सकता है, national children science congress, national children science congress के लिए 16 बच्चों को चुना गया है, उसमें से एक बिहार का है। बिहार का कौन सा है? प्रणब सुमन, प्रणब सुमन। अगला क्वेश्चन है, अभी किस राज्य ने अपने स्पोर्ट्स अथॉरिटी को, अपने स्पोर्ट्स अथॉरिटी को ऑटोनोमस बॉडी का दर्जा दिया है? ये बिहार ने किया है। बिहार स्टेट अथॉरिटी अब स्पोर्ट्स स्टेट अथॉरिटी अब एक ऑटोनोमस बॉडी है। उसके अलावा बिहार सरकार ने 5 मार्च 2023 को बोला, क्या बोला कि ये दोनों एक ही साथ आप याद रख लीजिए कि ये हम स्टेट अवार्ड्स घोषित करेंगे अगर कोई इंटरनेशनल और नेशनल अवार्ड जीतता है तो, जैसे कोई ओलंपिक में जीता बिहार का या कोई नेशनल गेम में जीता तो उसको अलग से अवार्ड बिहार सरकार देगी। अगला आपसे क्वेश्चन पूछा सकता है, एक लेडी जिनका नाम है लक्ष्मी झा, ये माउंट किलिमंजारो पे पहुंची है, माउंट किलिमंजारो पे पहुंची है। अफ्रीका कॉन्टिनेंट का सबसे ऊंचा चोटी है, माउंट सबसे ऊंचा पहाड़ है माउंट किलिमंजारो। तो ये कहाँ से बिलोंग करती है? सहरसा से बिलोंग करती है। नाम सहरसा बनगांव है, सहरसा बनगांव उस पर्टिकुलर जगह का नाम है, सहरसा जिला है। अगला है मिलेट फेस्टिवल बिहार में कहाँ पे हुआ है? भोजपुर में हुआ है। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे जो फूड प्रोसेसिंग मिनिस्ट्री कौन है, मिनिस्टर कौन है? पशुपति कुमार पारस, इन्होंने इनाग्रेट किया। एक, एक स्कीम लाया, एक स्कीम छोड़ो, एक मिशन है। मिशन का क्या नाम है? उस मिशन का क्या नाम है जिस मिशन में हम चाहते हैं बिहार को स्वच्छ, पटना को स्वच्छ सर्वेक्षण के सिटी में टॉप 10 स्वच्छ शहर में लाना। इसका नाम है mission garbage free city, mission garbage free city. Upendra Kushwaha किस पार्टी को छोड़ दिए हैं और कौन सी नई पार्टी बनाए हैं? सोचिए, जनता दल यूनाइटेड पार्टी छोड़ दी जो नीतीश कुमार वाली पार्टी है, और एक नया पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन बनाना है राष्ट्रीय लोक जनता दल, राष्ट्रीय लोक जनता दल। और ये MLC member of legislative council के पोस्ट पे भी छोड़ दिए हैं।
एक कौन सा योजना है जिसके तहत हर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में रिवर के किनारे क्रेमेटोरियम बनाना है, यानी लोग का जो जहाँ पे जलाते वगैरह है ना, उसको बनाना है। ये है मोक्ष धाम योजना। क्या नाम है? मोक्ष धाम योजना। अब चलिए हम फरवरी महीने का करंट अफेयर्स डिस्कस करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछेगा, इनोवेशन इन साइंस में बिहार फोर फ्रंट बना है, मतलब बिहार की रैंकिंग वन आई है, सेकंड नंबर आया है कर्नाटका का, थर्ड महाराष्ट्र का। आपको बताना है रिपोर्ट दिया किसने, NCERT का डेटा है, NCERT रिपोर्ट निकाला है। अगला है, बिहार अभी किस मछली को या किस प्रोडक्ट को जीआई टैग दिलवाने के फिराक में, ये रोहू मछली को। तो गवर्नमेंट गवर्नमेंट ऑफ बिहार का जो एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट है ना, वो एक डिस्ट्रिक्ट लेवल कमेटी बना रही है, जिसमें वो क्या कर रही है, रोहू फिश के कैरेक्टर की बात कर रही है, ताकि उसको बाद में जीआई टैग दिलवा सके। अगला क्वेश्चन पूछ सकता है, अभी दो दिन का horticulture festival cum competition organise किया गया है, ये कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया ये आप, ये आपसे पूछा जा सकता है। ये ऑर्गेनाइज किया गया है हार्डिंगे पार्क में, हार्डिंगे पार्क पटना में है। क्लियर। उसके अलावा ये पूछ सकता है, वो अगला क्वेश्चन है, women road cycling league, women road cycling league जो कि गिरिडीह झारखंड में हुआ, इसमें बिहार कितना मेडल जीता? चार मेडल जीता, दो गोल्ड और दो सिल्वर। आपसे अगला पूछ सकता है, एक प्रोग्राम हुआ, एक कल्चरल फेस्टिवल टाइप का हुआ, हम इसको रेनवे प्रोग्राम बोलते हैं, rainbow programme of folk dance, rainbow programme of folk dance, जहाँ पे नॉर्थ ईस्ट के आठों स्टेट आ रहे थे। और ये ऑर्गेनाइज कहाँ पे हुआ? प्रेमचंद रंगशीला जो कि राजेंद्र नगर पटना में है, प्रेमचंद रंगशाला, रंगशाला जो कि राजेंद्र नगर पटना में, वहाँ पे हुआ और बहुत सारे लोगों ने सपोर्ट किया, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने। अगला क्वेश्चन है, संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड जो कि दिया गया प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा, इसमें छह बिहार के लोगों को दिया गया, जैसे ऋषिकेश सुलभ है, ये प्ले राइटर और आर्टिस्ट है, रंजना झा फोक सिंगर है, कुमुद झा दीवान ये ठुमरी सिंगर है, नीलेश्वर मिश्रा ये सीनियर एक्टर आप लोगों को पता है, Mithilesh Rai senior theatre director है, पंडित प्रेम कुमार मालिक ये सिंगर है, ध्रुपद सिंगर है, सीनियर ध्रुपद सिंगर है, और ये दरभंगा घराना के और म्यूजिक टीचर है इलाहाबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी में।
उसके अलावा बताना है आपको, अगला क्वेश्चन पूछेगा कि एक पैरा स्विमर है मोहम्मद शम्स आलम, मोहम्मद शम्स आलम, इनको para swimming, para swimming world, world series championship के लिए चुना गया है, ठीक है ना, रैंकिंग अच्छी रहती है तो चुना जाता है para swimming world series championship में। ये किस जिला से बिलोंग करते हैं? मधुबनी, मधुबनी। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, Bihar startup B hub, Bihar startup B hub ये कहाँ पे बना है, कहाँ पे इनाग्रेट किया गया? मौर्या लोक पटना में। और इंडस्ट्री डिपार्टमेंट क्या करे, एक स्टार्टअप क्रिएट करे अंडर बिहार स्टार्टअप पॉलिसी 2022। एक फार्मर और रैयत, कोई भी फार्मर और रैयत डिजिटली साइन कॉपी जो रेवेन्यू रिकॉर्ड का है ना उसको डाउनलोड कर सकते हैं ए फोर साइज में जस्ट दस रुपया पे करके। अगला क्या है, अठारहवां national inter district junior athletics meet, ध्यान देना, eighteenth national inter district junior athletics meet जो कि पाटलिपुत्र स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में हुआ, पाटलिपुत्र स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में, जिसमें बिहार सात मेडल जीता, जिसमें तीन गोल्ड, तीन सिल्वर, एक ब्रॉन्ज। अगला है, एक प्लेटफॉर्म सेटअप किया गया है, special platform for art and cultural lover, जिसका नाम है बौद्धिक अड्डा, ठीक है ना, बौद्धिक अड्डा। ये कहाँ पे स्टैब्लिश किया गया? Patna art and craft college campus में, Patna art and craft college campus में। उसके अलावा सैनिटरी पैड, पैड का वेंडिंग मशीन पता है इंस्टॉल किया गया है बहुत सारे सीनियर सेकेंडरी विद्यालय मिडिल और इक्यावन सौ इकतीस में। इसके अलावा इसमें डिस्पोजल मशीन भी इंस्टॉल किया जा रहा है, बस इतना याद रखिएगा। फोकस है मेंस्ट्रुअल हाइजीन पे। फोर्थ एग्रीकल्चर रोड मैप 2023 से 28 तक तो आने ही वाला है। ये एक्चुअली फर्स्ट अप्रैल 2023 से 31 मार्च 2028 तक है। फोर्थ एग्रीकल्चर रोड मैप है, इससे पहले तीन और आ चुका है। इसमें किसान समागम किया गया पटना में। अभी मरीन ड्राइव बनाया गया है, मरीन ड्राइव बनाया गया बिहार में गंगा रिवर के किनारे, इंटरनेशनल लेवल का। उसके अलावा अगला क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बिहार का पहला और कंट्री का सेकेंड फॉरेस्ट्री कॉलेज ये कहाँ पे बनाया गया? मुंगेर में। बिहार का पहला बट कंट्री का दूसरा फॉरेस्ट्री कॉलेज कहाँ पे बनाया गया? मुंगेर में, याद रखिए मुंगेर में। और सीएम नीतीश कुमार जी ने इनाग्रेट किया जब वो समाधान यात्रा पे थे। देखो नीति आयोग का एक डेल्टा रैंकिंग आता है, champions of change delta ranking. इसमें 112 अंडर डेवलप्ड एस्पायरेशनल डिस्ट्रिक्ट की बात करते हैं। इसमें जो दो डिस्ट्रिक्ट है बिहार का, बांका पहले प्लेस पे आया, कटिहार सेकंड प्लेस पे आया। किस फील्ड में भाई? एग्रीकल्चर एंड वाटर रिसोर्स के फील्ड में।
एक नया इनिशिएटिव है जिसका पहले नाम समझ लिया कि U DIAS, D I A S, यानी unified district information system for children. हर बच्चे का इंफॉर्मेशन इस पे रखना है, 1 से 12 तक के बच्चों का, ताकि बच्चों का ट्रैकिंग हो सके कि बच्चे कितने बच्चे स्कूल छोड़ दे रहे हैं इतने क्लास के बाद। तो चाइल्ड ट्रैकिंग सिस्टम है। अभी हुआ क्या है, chief justice D Y Chandrachud ji ने एडमिनिस्टर किया oath of office to 5 new justice of supreme court. नहीं, इसमें पटना के कौन कौन आए हैं याद रखिए। एक तो चीफ जस्टिस पटना के हैं और पटना हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस एहसुन, अहसानुद्दीन अमानुल्लाह, और एक चीफ जस्टिस है संजय करोल साहब। मतलब एक जस्टिस है, जज है, और एक बिहार के जो चीफ जस्टिस नहीं है संजय करोल साहब, वो अब सुप्रीम कोर्ट में चले गए हैं। और विजय चंद्रन साहब आपको यहाँ पे आ गए हैं बिहार में आप। तो अब सुप्रीम कोर्ट में टोटल 32 हो गया। नीति आयोग अभी बहुत सारे स्कूल में विजिट किया था और वहाँ पे देखा कि यार जो प्रॉब्लम है एनीमिया की बच्चियों में वो बहुत ज़्यादा है। तो एनीमिया को इफ़ेक्टिवली ख़त्म करने के लिए वो उसने बहुत सारे सरकार को सजेशन दिए और पूर्णिया पहले पोजीशन पे आता है टॉप रैंकिंग में। स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग सिस्टम ये बनाया गया है डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ के द्वारा ताकि न्यू बॉर्न सिक चाइल्ड का देख रेख किया जा सके। क्लियर। अगला, ये तो मैंने आप लोगों को बता ही दिया था। देखो मैक्सिमम 21 चिल्ड्रन को सिलेक्ट करना था, have been selected from Bihar in the national science congress, लेकिन इसमें चुना किसका गया, प्रणब सुमन का, जो इंटरनेशनल नेशनल साइंस कांग्रेस के लिए टोटल इंडिया से 16 बच्चों को ले लिया गया है। अगला क्या है, अगला क्वेश्चन क्या है, बिहार क्या चाहती है, बिहार गवर्नमेंट 100 बच्चों को अब्रॉड भेजना चाहती है और फ्री ऑफ कॉस्ट, और ये किसी भी यूनिवर्सिटी से हो सकता है, ये बस ध्यान रखिएगा। अभी हुआ क्या है, एक शिप है जिसका नाम है एम वी गंगा विहार, ये गांधी घाट से अभी इनाग्रेट किया गया chief, deputy chief minister Tejashwi Yadav ji के द्वारा। ये टूरिज्म को डेवलप करेगा, ये इंपॉर्टेंट रखना है। एम वी गंगा विहार कहाँ से इनाग्रेट किया गया, गंगा घाट से, गांधी घाट से। जीविका हेल्थ, जीविका हेल्थ सेंटर 22 सदर हॉस्पिटल में और 4 मेडिकल कॉलेज में इनाग्रेट किया गया है नीतीश कुमार जी के द्वारा। उसके अलावा अगला क्या है, देखो बिहार का जो स्टेट वेजिटेबल प्रोग्राम है और मार्केटिंग स्कीम है, इसके लिए ब्रांड नेम क्या रखा गया है, तरकारी, याद रखिए तरकारी। अगला क्या, अगला क्या है याद रखना है। अगला क्या है, बिहार जो यूनियन बजट 2023-24 है उसमें से बिहार को सेंट्रल टैक्स टैक्स का कितना शेयर मिला है, एक लाख दो हज़ार सात सौ सैंतीस करोड़। क्या इतना है, एक लाख दो हज़ार सात सौ सैंतीस करोड़। उसके अलावा याद रखिएगा नाइन्थ और टेंथ के, देखो नाइन्थ और टेंथ के बहुत सारे स्कूल में नाइन्थ और टेंथ के टीचर नहीं है, तो इसीलिए क्या किया गया है, हर सब्जेक्ट का science, social science, mathematics, Hindi और इंग्लिश, उर्दू सब्जेक्ट के टीचर अलग अलग जगह के टीचर क्या कर रहे हैं, वीडियो बना रहे हैं, उसको पेन ड्राइव में स्कूल भेज रहा है, स्कूल वाले उसको स्मार्ट बोर्ड पे चला रहे हैं और बाद में उसको फिर एक पोर्टल है जिसका नाम है दीक्षा पोर्टल, उस पर भी अपलोड किया जा रहा है ताकि बच्चे कभी भी देख सकें। स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी बिल ये एस्टाब्लिश किया जा रहा है राजगीर में और इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम बनाया जा रहा है, स्पोर्ट्स एकेडमी भी बिल बनाया जा रहा है यहाँ पे। नालंदा डिस्ट्रिक्ट में एक जगह है तेलहारा, आपको बताया जा रहा है कि वहाँ पे बनाया क्या जा रहा है, बताना है। वहाँ पे तेलहारा में एक म्यूजियम बनाया जा रहा है, ठीक है, ताकि जो तेलहारा का जो जो एंशिएंट साइट है, जो जो एंशिएंट एक्सकवेशन निकले उसको दिखाया जा सके। बजट असेंबली में finance minister Vijay Ghosh Chaudhary announce किया कि वो लॉन्च करेंगे क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन मिशन, ठीक है ना, क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन मिलेट स्कीम तो आपको पता ही भोजपुर से लॉन्च किया गया। कैमूर, रोहतास, बांका, भागलपुर और ईस्ट चंपारण इनको सेलेक्ट किया गया स्वदेश दर्शन स्कीम 2.0 के अंदर। चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार ने स्टार्ट किया facility of women help desk simultaneously in 500 police station. उसके बाद अगला क्या याद रखना है, चौहत्तरवां नेशनल कन्वेंशन ऑन कॉन्फ्रेंस जो कि कहाँ पे हुआ, सेवाग्राम वार्धा में हुआ, ठीक है। डिसाइड क्या किया गया, प्रयाग हिंदी साहित्य सम्मेलन ये ऑर्गेनाइज होगा बिहार में 2024 में। रामधारी सिंह सिंह दिनकर जी को पोस्ट ह्यूमसली क्या अवार्ड मिला, ये अवार्ड का नाम है चैंपियंस ऑफ चेंज अवार्ड। ये किन्होंने दिया, रामनाथ कोविंद जी ने दिया विज्ञान भवन में, और इनके ग्रैंड सन रिसीव करने आए थे डॉक्टर अरविंद कुमार। रामधारी सिंह दिनकर जी की बात करते हैं। नेहा पराशर ये रिसर्च स्टूडेंट है department of civil and environmental engineering IIT Patna में। इनको पहला पोजीशन मिला है अवसर कंपटीशन में, अवसर कंपटीशन याद रखिएगा। और ये ministry of science and technology ने दिया, डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी ने। और ये स्टोरी क्या है, इनकी स्टोरी थी flourishing flaws a plastic web, flourishing flaws a plastic web.
कंट्री का सेकेंड डॉपलर रडार ये कहाँ पे इंस्टॉल किया जाएगा? पूर्णिया में। देश का सेकेंड डॉपलर रडार कहाँ पे स्टैब्लिश किया जाएगा? पूर्णिया में, ठीक है। और इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन देगा weather of Kosi Seemanchal region. Patna का सागर कुमार है, इसको सिलेक्ट किया गया है Indians junior world cup kabaddi champion team में for the second junior world kabaddi championship जो कि ईरान में होना है। आपसे पूछा जाए पटना का जो सागर कुमार है किस खेल से रिलेटेड है? Kabaddi. Engineering and medical college में पटना में वो इंजीनियरिंग एंड मेडिकल कॉलेज में बिहार में वुमेन को कितना परसेंट सीट रिजर्व है? वन थर्ड सीट रिजर्व है। बिहार का पहला, पहला स्मार्ट विलेज कहाँ पे बन रहा है? बाबरचक विलेज जो कि बांका में है, बाबरचक विलेज जो कि बांका में है। उसके अलावा याद रखना है एक अवार्ड है जिसका नाम है कबीर कोहिनूर अवार्ड। कबीर कोहिनूर अवार्ड ये किसके द्वारा दिया जाता है? ऑल इंडिया कबीर मठ के द्वारा दिया जाता है, द ट्रेडिशनल कबीर साधगुरु। इन किनको मिला है? प्रोफेसर सुधा सिन्हा को मिला है। ये टीचर है department of psychology Patna university का, department of psychology. Buddha Samyak Darshan museum है और बुद्धा स्मृति स्तूपा, इसको कंस्ट्रक्ट किया गया है वैशालीगढ़ जो कि वैशाली डिस्ट्रिक्ट में है। बुद्धा सम्यक दर्शन म्यूजियम और बुद्धा समिति गुप्ता। पहली बार क्या हुआ, South Asian women's film festival ये ऑर्गेनाइज किया गया पटना में under the aegis of Bihar state film department and finance corporation and South Asia trust. Clear, कहाँ पे? पटना में। गवर्नर तो आपको पता है, governor Rajendra Vishwanath Arlekar and chief minister Nitish Kumar paid heartfelt tribute to Phanishwar Nath Renu. किस दिन फणीश्वर नाथ रेणु जी का बर्थ एनिवर्सरी था? फोर्थ मार्च, ठीक है ना। और state function was organise near the life size statue of Phanishwar Nath Renu, कहाँ पे? कंकड़बाग में है। अब हम लास्ट महीने का डिस्कस करते हैं, इसके बाद अगर आप बोलोगे तो हम डिस्कस करेंगे, नहीं तो जनवरी के बाद हम डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि उतना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। ये जनवरी कहाँ तक आ गया? यहाँ तक जनवरी का है। इसके बाद आप बोलोगे तो हम करेंगे, नहीं तो रहने देंगे। ये डिसाइड किया गया रेडियोथेरेपी सेंटर हर डिविजनल हेडक्वार्टर में बनाया जाएगा स्टेट के। मैथिली ठाकुर को इलेक्शन कमीशन ने क्या बनाया? स्टेट आइकॉन बनाया, स्टेट आइकॉन बनाया, अब मधुबनी डिस्ट्रिक्ट है स्टेट आइकॉन। ये मैथिली ठाकुर अवेयरनेस जगाएगी लोकसभा इलेक्शन के लिए, और मैथिली ठाकुर को ब्रांड एम्बेसडर भी बनाया गया था मधुबनी डिस्ट्रिक्ट का 2019 में।
अब प्रधानमंत्री जी ने, नरेंद्र मोदी जी ने फ्लैग ऑफ किया है गंगा विलास, ये वाराणसी से किया है, याद रखिए वाराणसी में। ये शिप क्या करेंगे, करेगा फॉरेन टूरिस्ट जो कि गायघाट में पहुंचेंगे पटना, उसके बाद डोरीगंज इन छपरा, और ये डिस्टेंस कवर करेगा 3200 किलोमीटर। ये बांग्लादेश भी जाएगा और डिब्रूगढ़ आसाम तक जाएगा। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का NCERT zone में। top 500 बिहार के करंट अफेयर्स की हम बात कर रहे थे, तो इसमें ऑलरेडी हम Edu teria से डिस्कस करें, क्वेश्चन आंसर के फॉर्म में डिस्कस करें। ध्यान रखिएगा, मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, एक सेकेंड दो सेकेंड आप सोचना, फिर आप देखना, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला करंट अफेयर्स क्या है? पहला करंट अफेयर्स है कि ऐसा डिसाइड किया गया है कि बिहार के हर डिवीज़न में रेडियोथेरेपी सेंटर बनाया जाएगा, हर डिवीज़न के हेडक्वार्टर में, ताकि कैंसर पेशेंट को कहीं बाहर ना जाना पड़े। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने बिहार के किस लड़की को स्टेट आइकन बनाया है? इलेक्शन का स्टेट आइकन मैथिली ठाकुर को बनाया है। ये मधुबनी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करती है और ऑलरेडी ये मधुबनी डिस्ट्रिक्ट की ब्रांड एम्बेसडर है 2019 से, ठीक है। और इनका काम है अवेयरनेस जगाना इलेक्शन 2024 वाला जो इलेक्शन आ रहा है ना उसके लिए। अगला क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने फ्लैग ऑफ किया है गंगा विलास को, कहाँ से? वाराणसी से। बिहार पहुंचा गायघाट, ठीक है, और छपरा होके डोरीगंज होके पहुंचा। इसको लगभग 3200 डिस्टेंस कवर करना है बांग्लादेश से होके, और फिर इसको डिब्रूगढ़ आसाम जाना है। क्लियर। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, बिहार के कौन से राज्य जिसने जो हाथी पांव जो वाला बीमारी जो होता है ना एलिफेंटिसिस, इसको डिजेबिलिटी के कैटेगरी में डाला है, ये पूर्णिया है। कौन है? पूर्णिया। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, एक किताब है जिसका नाम है प्रयोग धरनी विकास शिल्पी नीतीश कुमार। प्रयोग धरनी विकास शिल्पी नीतीश कुमार, ये बुक प्रेजेंट किया है कुमार वरुण ने। कुमार वरुण ने प्रेजेंट किया है। ये कुमार वरुण एडिटर है, इन्होंने प्रेजेंट किया नीतीश कुमार जी को। उसके अलावे वुमेन एम्पावरमेंट का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल बिहार शो कर रहा है। आपको बताना है कि हमारे राज्य में कितनी परसेंट जो पुलिस है वो महिला है, 29%, और टोटल जो पुलिस पर्सनल है उसमें से 29,000 वुमेन है, जो कि पूरे देश में सबसे ज़्यादा है।
एक चीज़ और बताना, आपसे पूछूं, पूछा जा सकता है एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कौन है environment programme at the United Nation, ये है एरिक सोलहन। एरिक सोलहन ने बिहार का जो एक प्रोग्राम है गंगा जल आपूर्ति योजना, जिसमें फ्रेश वाटर पानी पहुंचाना है बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट में, गया, राजगीर वगैरह में, तो इसको उन्होंने ट्वीट भी किया इस स्कीम के बारे में और इसको तारीफ भी किया। दलाई लामा जी आपको पता है तिब्बत के स्पिरिचुअल लीडर है, उन्होंने फाउंडेशन स्टोन डाला है Dalai Lama centre for Tibetan and Indian ancient wisdom, कहाँ पे? बोध गया में। अगला करंट अफेयर्स है, बिहार में एक जगह बनाया जा रहा है मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स पार्क, ये कहाँ पे बनाया जा रहा है? फतुहा में बनाया जा रहा है। इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है ताकि हमारा सामान एक जगह से दूसरे जगह पहुँच जाए। उसके अलावा अभी क्या हो रहा है कि एक स्टेट ब्रिज रिपेयर पॉलिसी बन रहा है, ठीक है ना, मतलब जल्दी बन जाएगा। स्टेट का जो भी ब्रिज है ना उसकी रिपेयर की कैसी पॉलिसी होगी इसके लिए। तो अभी क्या हुआ है, एक इंस्टीट्यूशन है आईआईटी रुड़की, आपको पता है, इनको बोला गया है कि सर आप बहुत सारे ब्रिज को देखिए बिहार के और उसमें देखिए कि कैसा आप प्रावधान किया या अपना रिकमेंडेशन दीजिए कि रिपेयरिंग पॉलिसी कैसा लाया जाए। उसके बाद यहाँ पे देखो, मैं यहाँ पे दो अब क्वेश्चन में आप यहाँ पे कंफ्यूज हो जाओगे, यहाँ एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है। यहाँ पे दोनों अलग-अलग क्यों है बताइए, बताता हूँ आपको। अरवल और सिवान के बारे में बोला गया कि कोई भी बच्चा यहाँ स्कूल के बाहर नहीं है, इसमें गवर्नमेंट और प्राइवेट स्कूल दोनों की बात की गई है। लेकिन यहाँ पे जो डेटा है सुपौल, सुपौल क्या बोलता है कि गवर्नमेंट स्कूल में, गवर्नमेंट स्कूल में 93% जो चिल्ड्रन है ना वो गवर्नमेंट स्कूल में इनरोल है। हो सकता है 7% प्राइवेट में हो या 6% 5% जो भी हो। लेकिन अरवल और सिवान में क्या बोला है, हो सकता है अरवल और सिवान में 50-50% हो सरकारी और प्राइवेट में। वहाँ पे सिर्फ सरकारी की बात की, यहाँ पे बच्चे बस बाहर नहीं है, चाहे वो सरकारी में पढ़, गवर्नमेंट ही में या प्राइवेट में पढ़ रहे हैं। तो सुपौल अगर गवर्नमेंट स्कूल के इनरोलमेंट की बात करें तो उसमें टॉप आता है सुपौल, सेकेंड नंबर पे आता है सहरसा। वैसे अरवल और सिवान क्या है, जहाँ पे एक भी बच्चे बाहर नहीं है। उसके अलावा इंडियन रेलवे और जो पोस्टल डिपार्टमेंट ने एक नया स्कीम लाने की बात की है, door to door parcel product scheme. आपसे सिंपल पूछेगा, डोर टू डोर जो पार्सल प्रोडक्ट स्कीम लाया ना, तो पहली बार इंडियन रेलवे कहाँ से कहाँ तक कर रही है, सूरत से लेके बिहार तक। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपसे पूछा था पहली बार गुड्स ट्रेन वगैरह सब के बारे में पूछा जाता है, और ये अभी पायलट प्रोजेक्ट है, याद रखिएगा।
उसके बाद अगला क्वेश्चन है, आपसे पूछा जाएगा बिहार का कौन सा railway station, police station top तीन पुलिस स्टेशन में आता है, तो ये बिहार का जो अरवल महिला पुलिस स्टेशन है वो टॉप तीन में आता है। उसके अलावा गवर्नर के फॉर्मर, त्रिपुरा के फॉर्मर गवर्नर रह चुके हैं सिद्धेश्वर प्रसाद जी, इनका निधन हो गया। ये तीन बार एमपी रह चुके हैं नालंदा के। उसके बाद एक और है ध्रुपद सिंगर है, ध्रुपद सिंगर है पंडित अभय नारायण मलिक जी, ये इनका भी निधन हो गया। ये दरभंगा से बिलोंग करते थे, अभय नारायण मलिक दरभंगा से। उसके बाद नीतीश कुमार जी ने कहा है कि दीदी का रसोई हर एक मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल में ऑपरेट होगी, ये ध्यान रखें। उसके अलावा क्लीनलेस ड्राइव के लिए door to door garbage garbage collection municipal Patna municipal corporation ने किया। इनका मेन पता है क्या वो है कि हम जो स्वच्छता सर्वेक्षण रिपोर्ट है ना उसमें टॉप टेन में जाना चाहते हैं स्वच्छता में। उसके अलावा जो क्लोथ, जो पेशेंट वगैरह को क्लोथ की ज़रूरत होती है सारे सदर हॉस्पिटल में, सब डिवीज़न हॉस्पिटल में और मेडिकल कॉलेज में, ये जीविका दीदियाँ प्रोवाइड करेगी, ये सारा काम उनका होगा, जीविका दीदी, ये ध्यान रखना है आप लोगों को। अगला क्या है, बिहार का सेकंड सेकंड प्लेनेटेरियम कहाँ पे बन रहा है? दरभंगा के पॉलिटेक्निक कैंपस है ना, वहाँ पे बन रहा है। देश बिहार का सेकंड है, याद रखना, और दरभंगा का पहला है। उसके अलावा बिहार गवर्नमेंट ने रिपब्लिक डे जो सेलिब्रेट करते हैं ना, उसमें जो बारह झांकी निकाले थे उसमें टॉप किया पंचायती राज डिपार्टमेंट और सेकंड स्थान आया एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट को। उसके अलावा जो रणजी ट्रॉफी होता है तो पहले बिहार जो प्लेट ग्रुप में था, जो प्लेट ग्रुप में था ना, तो उसका चैंपियन बना है बिहार मणिपुर को हरा के। तो इंडिया अब बिहार अब प्लेट ग्रुप को हट के दूसरे ग्रुप में आ गया है, इलिट ग्रुप में आ गया है। उसके अलावा आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने डिस्कवर किया है दो बारह सौ साल पुराना मिनिएचर स्तूपा। ध्यान देना, आपसे पूछेगा कि मिनिएचर जो स्तूपा है ना बिहार में मिला है, वो कहाँ पे मिला है? वो नालंदा महाविहार के कॉम्प्लेक्स में ही मिला है, सराई माउंट, सराई माउंट के पास मिला है नालंदा बिहार के कॉम्प्लेक्स में। उसके अलावा सानवी चौहान के बारे में याद रखना, सानवी चौहान ने गोल्ड मेडल जीता है नौ से ग्यारह साल वाले ग्रुप में। और इस साठवां जो नेशनल रोलर स्केटिंग चैंपियनशिप होता है ना बेंगलोर में, रोलर स्केट चलाने वाला, उसमें सानवी चौहान को अवार्ड मिला है, नौ से ग्यारह साल वाला में गोल्ड मेडल जीती है। उसके वाले उसके बाद फोर्थ एग्रीकल्चर रोड मैप ये इम्प्लीमेंट कब से कब तक हो रहा है? देखो एक अप्रैल 2023 से 31 मार्च 2028 तक है, याद रखना। अब कास्ट सेंसस पे क्या क्या क्वेश्चन आ सकता है? देखो कास्ट सेंसस स्टार्ट कहाँ से हुआ? देखो सबसे पहली बार कहाँ पे हुआ याद रखना, सबसे पहला दिन हुआ एक विलेज है हरसर विलेज, हरसर विलेज वैशाली डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ से स्टार्ट हुआ। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, हर बार ये स्कीम पहली बार जो स्टार्ट होता है ना जिस जगह पे वो पूछ देते हैं। और पहला फेज स्टार्ट हुआ 7 जून से 21 जून, सेकेंड फेज स्टार्ट हुआ एक, एक अप्रैल से 30 अप्रैल तक। पहले फेज में क्या लिखा जा रहा है कि विलेज का नंबर लिखा जा रहा है और उसके हेड जो घर के हाउस के हेड है वो लिखा जा रहा है। सेकेंड फेज में 26 प्रकार के इंफॉर्मेशन लिया जा रहा है, याद रखना है। उसके बाद अगला क्या है, समाधान यात्रा जो चीफ मिनिस्टर साहब ने शुरू किया 5 जनवरी 2023 को। समाधान यात्रा कहाँ से शुरू किया ये भी पूछा गया क्वेश्चन है, वाल्मीकि नगर बेतिया, वाल्मीकि नगर बेतिया वेस्ट चंपारण। उसके बाद याद रखना है बिहार कैबिनेट ने डिसीजन लिया है कि कितना अमाउंट अप्रूव करेंगे ऑर्गेनिक फार्मिंग को प्रमोट करने के लिए, 104 करोड़ नौ, नौ लाख। 13 डिस्ट्रिक्ट जो बिहार है उसको सिलेक्ट किया गया है ऑर्गेनिक कॉरिडोर, जो, जो मेजॉरिटी है ना वो सॉरी गंगा रिवर के किनारे वाले हैं। एडवांस ग्रांट दिया जा रहा है ऑर्गेनिक फार्मर को, पहले साल में ग्यारह हज़ार पाँच सौ एकड़, ग्यारह हज़ार पाँच सौ पर एकड़, दूसरे साल में पैंसठ सौ पर एकड़, तीसरे साल में पैंसठ सौ पर एकड़। उसके अलावा एक कैंपेन है जो स्टार्ट किया है ताकि मेडिकल सिस्टम को इम्प्रूव किया जा सके, जिसका नाम है मिशन गुणवत्ता कैंपेन, मिशन गुणवत्ता कैंपेन। स्वीप आइकॉन का वोटर अवेयरनेस के लिए स्वीप आइकॉन किनको बनाया गया, मैथिली ठाकुर को। उसके अलावा जो फ्री फूड ग्रेन दिया जाता है वो कब तक दिया जाएगा, under national food security act 1 जनवरी 2023 से 31 दिसंबर 2023 तक। पहले 3 रुपये पर चावल मिलता था, 2 रुपये पर वीट मिलता था गेहूं, और 1 रुपये कोर्स ग्रेन। ठीक है, देखो हम दिसंबर महीने का भी डिस्कस कर ले रहे हैं, इससे क्या होगा, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, उसके बाद अगस्त का भी डिस्कस करेंगे। टोटल 9 मंथ का हो जाएगा हमारा करंट अफेयर्स बिहार वाला। और Edu teria को जो नया मैगजीन आ रहा है 6 दिसंबर को, 6 सितंबर को, तो उससे भी हम डिस्कस कर लेंगे। तो BIHAR SPECIAL हमारा 6 सितंबर तक का कवर हो जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं रहेगा। ठीक है, उसके बाद 9 मंथ काफ़ी है BIHAR SPECIAL के लिए, क्योंकि 2 सोर्सेज से हम डिस्कस कर रहे हैं। एक सोर्स ये वाला है, एक सोर्स और हम ऑलरेडी वीडियो में कर रहे हैं, उसमें ऑल कहाँ तक हो गया है, मार्च, अप्रैल, मई, जून और आज जुलाई का डिस्कस करेंगे, तो 5 महीने का उसमें भी हो जाएगा। उसमें हम बोले थे उस सोर्सेज से 6 मंथ का डिस्कस करेंगे, और प्रतियोगिता दर्पण भी 6 मंथ का डिस्कस करेंगे, और Edu teria एक प्रतियोगिता, तो 2 सोर्स हमारा काफ़ी है, कुछ ही इधर उधर होते हैं, बाकी सब तो सेम रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आपसे पूछा जाएगा नेशनल थिएटर फेस्टिवल कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया, प्रेमचंद रंगशीला रंगशाला पटना में। But state youth festival Chhapra में हुआ, ये कंफ्यूज मत होना, स्टेट यूथ फेस्टिवल छपरा में हुआ। उसके बाद देखो, बिहार चाहता था ना कि उसका जो झांकी जाए वो रबर डैम जाए, लेकिन इसको रिजेक्ट कर दिया गया। रबर डैम को गयाजी डैम भी बोलते हैं, रिजेक्ट कर दिया गया। तो ये सातवां लगातार साल है जब बिहार का कोई भी झांकी राजपथ पे नहीं देखा गया है। प्रकाश पर्व जी आपको पता है ये सेलिब्रेट किया जाता है गुरु गोविंद सिंह जी के बर्थ एनिवर्सरी पे, ये तीन सौ छप्पनवा है। आईआरडीए इंश्योरेंस रेगुलेटरी वाला जो है, इसने बताया कि बिहार में हर थाउजेंड में से सिर्फ एक सौ पैंसठ लोग इंश्योरेंस करवाए हुए हैं। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि कोसी मेची रेल लिंक प्रोजेक्ट है, water resource department and national water development agency, इन्होंने क्या किया, एमओयू साइन किया है और एक्सपेंडिचर सेंटर देगी साठ परसेंट, चालीस परसेंट देगा स्टेट। उसके बाद बात करते हैं पटना का जो पासपोर्ट है ना, ज़्यादातर लोग ग्यारहवें स्थान पे हैं, मतलब भारत में ग्यारहवें स्थान पे बिहार, जहाँ से ज़्यादा लोग जाते हैं बाहर। चार लाख लोग ने पासपोर्ट बनवाया और सिवान और गोपालगंज फोर फ्रंट है कि पासपोर्ट बनाने में गोपालगंज ज़्यादा लोग जाते हैं, सेकंड नंबर पे सिवान है। आपसे पूछा जाएगा अभी क्योंकि बहत्तर लोग का डेथ हो गया था, जो खराब शराब पीने के कारण वो सारण में हुआ था। कंट्री का पहला इथेनॉल प्लांट इनाग्रेट कहाँ पे कब किया गया? बिहार में तीस अप्रैल 2022 को। बिहार ने क्या टारगेट रखा है ग्रीन कवर का? सत्रह प्रतिशत टारगेट रखा है। मल्टीपर्पस प्रकाश पंच टूरिस्ट सेंटर ये कहाँ पे बन रहा है? पटना के दीदारगंज में। उसके अलावा किस स्कीम के तहत बिहार ने अनाउंस किया कि वो पच्चीस हज़ार देंगे गर्ल स्टूडेंट को ग्रेजुएशन पास करने पे, सीएम बालिका ग्रेजुएशन प्रोत्साहन स्कीम। उसके बाद फाइनेंशियल ईयर 2022-23 में 25 करोड़ वर्किंग डेज प्रोवाइड किया गया है मनरेगा के द्वारा, जो कि हाईएस्ट है। कजरा सोलर पावर प्लांट ये स्टार्ट हुआ दिसंबर 2022 से। कितना मेगावाट कैपेसिटी है? 250 megawatt. Kajra Kajra solar power plant आपसे पूछा जाए है कहाँ पे लोकेटेड? लखीसराय में, लखीसराय में। और बिहार और गुजरात के एनर्जी कॉरपोरेशन के साथ एमओयू साइन हुआ है। उसके अलावा सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने एक डेटा रिलीज किया गया है और जो जो पांचों जो कंट्री का top five most polluted cities है ये बिहार से आता है और जिसमें पूर्णिया सबसे पॉल्यूटेड सिटी है। याद रखना ये सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का रिपोर्ट नहीं, central pollution control board. Bihar craft fair ये कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया जा रहा है? चेन्नई में। बिहार साइबर क्रिमिनल को पनिश करने में किस स्थान पे आता है? चौथे पे, पहले पे है तेलंगाना।
उसके अलावा सेकेंड सप्लीमेंट्री बजट पास किया गया है लेजिस्लेटिव असेंबली के द्वारा और मैक्सिमम अमाउंट एलोकेट कहाँ किया गया? पटना मेट्रो को पाँच सौ उनसठ। ठीक है, ये ओरिजिनल बजट की नहीं बात करते, सप्लीमेंट्री बजट, इसमें सौ करोड़ हर खेत को पानी को दिया गया है। उसके अलावा minister of state of chemical and fertiliser ने बताया राज्यसभा में फर्टिलाइजर प्लांट सेटअप किया जा रहा है बरौनी में, ठीक है ना। बरौनी फर्टिलाइजर फैक्ट्री का टारगेट क्या है कि 12.7 लाख मैट्रिक टन यूरिया हर साल क्या करना, प्रोड्यूस करना। पटना के high court chief high court chief justice है संजय करोल और सीनियर जस्टिस है एहसनुद्दीन अमनुल्लाह, इनको अपॉइंट किया गया एज ए जज of supreme court. Cabinet decision के बाद कितना फाइन लगाया जाएगा सिंगल यूज प्लास्टिक को यूज करने पे? पाँच हज़ार रुपया। Bihar municipal वे, plastic waste management है जिसने अप्रूव कर किया है मॉडल बाई लव बना के। बिहार कैबिनेट ने क्या किया है, स्टेट अथॉरिटी बनाए, स्टेट स्पोर्ट्स अथॉरिटी बनाए, जिसमें सीएम होंगे चेयरमैन और एग्जीक्यूटिव चेयरमैन होंगे डिप्टी चेयरमैन। विल्ट डिजीज आपसे पूछा जाएगा कि किस प्लांट में लगता है, पल्स में लगता है, भागलपुर में मिला है ये। उसके अलावा मल्टी मॉडल जो ट्रांसपोर्ट हब है ये अनाउंस किया गया नियर पटना जंक्शन। सत्रहवा, ध्यान देना, सत्रहवा त्रिपिटक चैंटिंग फेस्टिवल कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया जा रहा है? महाबोधि टेम्पल गया में। चीफ गेस्ट कौन बने हैं? President Ramnath Kovind ji, deputy president है, फॉर्मर प्रेसिडेंट है। ऑर्गेनाइज किया गया वियतनाम के द्वारा। नदन वुड एक्सपो ये ऑर्गेनाइज हुआ दिसंबर 2022 में गांधी मैदान पटना में। दलाई लामा बिहार पहुंचे हैं और महाबोधि टेम्पल पहुंचे, ये ध्यान रखना है। तो दिसंबर तक हमारा हो गया और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you so much. Description section check कर लीजिए, हमारे कई कोर्सेस है उस पर आपको फिफ्टी परसेंट तक का ऑफ मिलेगा टीचर्स डे तक, यानी फिफ्थ ऑफ सितंबर तक, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। आप, आप पहले रिव्यू, आप पहले आप उसका डेमो देखना, उसके बाद ही कुछ सोचना, टेक्स्ट करना पहले। Thank you, thank you so much.